कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं bhagya guru कार्यक्रम। bhagya guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, कौन सा योग है, कौन सा तिथि है, कौन सा करण है, ये सब आपको विस्तार से मैं बताऊंगा। आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे, ये भी बताऊंगा। बारह राशियों के बारे में बताऊंगा कि कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन पत्रकार बनेगा, कौन फिल्म लिखेगा, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, किसकी राजनीतिक स्थिति होगी, किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपकी महान उन्नति होगी, सावधानी क्या बरते, उपाय क्या करें। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए bhagya guru कार्यक्रम। बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 22 मई 2024, दिन है बुधवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के छब्बीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के नौ मिनट पर। चंद्रमा रहेगा तुला राशि में, स्वाति नक्षत्र है, शुक्ल पक्ष है, बरियान योग है, आज शुभ मुहूर्त नहीं है। राहु काल है प्रातः बारह बज के सत्रह मिनट से लेकर दो बजे दोपहर तक। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज चंद्रमा है तुला राशि में। आज आपको ध्यान रखना है कि कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करते हैं तो आपको बड़ी सफलता मिलेगी। पूरी ऊर्जा के साथ अपने कर्म क्षेत्र में लग जाइए। दिशाशूल में यात्रा करने से बचें, राहु काल में कोई कार्य न करें। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। ये जो महामंत्र है जगत के अधिष्ठात्री देवी माता दुर्गा जी का है। अगर माँ दुर्गा के मंत्रों का नियमित जप किया जाए तो व्यक्ति किसी प्रकार के संकट में नहीं पड़ेगा और उसके सारे ग्रह अनुकूल फल देंगे और माता जी की कृपा से उत्तरोत्तर विकास होगा और व्यक्ति की सारी संकटों का समाधान होगा। आप क्या करें कि लाल रंग का वस्त्र धारण करें और रुद्राक्ष के माला से इस महामंत्र का जप करें। आपकी सभी प्रकार की समस्याएं समाप्त होंगी और आप उत्तरोत्तर प्रगति करेंगे।